प्लास्टिक फ्री इंडिया का ड्रीम मतुरह में पी एम मोदी ने की महा मिशन की शुरुआत उत्तरप्रदेश के मुख्य मंतरी योगी आदिय तिनाथ ने किया स्वागत पी एम मोदी ने प्रदर्शनी का जाईजा लिया। अमानवाधिकार पर विशेश सत्र का प्रस्ताव भारत ने जम करकी खिचाई युनाचारसी में कश्मीर पर भारत ने पाकिस्तान को दिया करारा जवाब कश्मीर भारत का आंतरीक मामला धीरे धीरे हालात हो रहे हैं समाने कहा पाकिस्तान आतंकी संगटनों पर करे सख्त कारवाई कश्मीर पर 115 पन्नों के जूट के साथ युनाचारसी में रोया पाकिस्तान राहूल गांधी, उमर अब्दुल्ला और महबुआ मुफ्ती के बयानों का भी दिया हवाला कश्मीर पर जुट बोलते बोलते पाकिस्तान की जुबान पर सचाया विरेश मंतरी शाह मेहमूद खुद बोले जम्मू कश्मीर भारत का राज है पाकिस्तान चीन ने जॉइंट प्रेस कॉन्फरेंस में किया जमू कश्मिर का जिक्र भारत ने प्योके में चीन के सी पैक प्रोजेक्ट पर जताया विरोध कहा पाकिस्तान चीन के साथ मिलकर प्योके की अथा स्थिति को बदलने की कोशिश कर रहा है श्रीनेगर में एरफोर्स के चार अफसरों और एक नागरिक की हत्या की मामले में जम्मों की टाड़ा कोर्ट में हो सकती है जेके एलफ चीफ और हुर्रियत नेता यासीन मलिक की पेशी तीस साल पहले यासीन पर दायर हुआ था कीस लेकिन राजनितिक वजहों से नहीं हुई कोई कारवाई पाकिस्तान के आरोखों का श्रलंकाई खेल मंत्री ने दिया जवाब हरिन फर्नांडो ने कहा भारत की और से दबाव डालने की बात जूटी सुरक्षा है बड़ा मसला श्रलंकाई क्रिकेट टीम के सीनियर खिलाडियों ने पाकिस्तान जाने से किया है इनकार सरकार कश्मीर में सेव की खेती को बढ़ावा देने के लिए उठा रही है कदम कश्मीर में बढ़ेगा सेव का व्याफार किसानों को मिलेंगे सेव के वाजिब दाम करनाटक से कॉंग्रेस का वरिष्ट नेता डीके शूकमार की बेटी भी आई एडी के रडार पर एडी ने डीके शूकमार की बेटी एश्वरिया को 12 सितंबर को पूछ ताश के लिए बुलाया जलियांवाला बाग मेमोरियल में इंग्लेंड के कैटर बरी के आर्क बिशप ने जताई शर्मिंदगी और दुख जलियांवाला बाग हत्याकान पर दुख जताते वे आर्क बिशप मेमोरियल में ही दंडवत होकर लेट गए आर्क बिशप ने कहा कि वो ब्रिटीश तरकार के प्रवक्ता नहीं है लेकिन उन्हें इसका बहुत दुख है और मैं इश्वर के नाम पर बोल सकता हूँ धार्मेक नेता होने के चलते मैं इस पर शोक व्यक्त करता हूँ मेडिकल काउंसिल ओफ इंडिया की नई गाइडलाइन के बाद दिव्यांग शात्रों का भविश अधर में डॉक्टर बनने के लिए गाइडलाइन के खिलाफ कोर्ट में लड़ दहें हैं लड़ाई महराष्ट्र विधान सभा चुनाओं में सीटों के मटवारे को लेकर बीजेपी और शिवसेना में नहीं बन पाई सहमती सूत्रों के मुताबिक बीजेपी 174 सीटों पर चुनाओं लड़ना चाहती है वो शिवसेना को सिर्फ 114 सीटें देने के पक्ष में कॉंग्रेस अध्यक्ष सोन्या गांधी से 10 जनपत पर मिले NCP अध्यक्ष शर्वत पवार महराष्ट्र विधान सभा चुनाओं को लेकर हुई चर्चा महराष्ट्र में बीजेपी शिवसेनाय खिलाफ एक बार फिर बन सकता है महागटवंदन महराष्ट्र में कॉंग्रेस को लगा बड़ा जटका मुंबई के धाकर निता कृपाशंकर सिंग ये छोड़ी कॉंग्रेस कश्मीर पर कॉंग्रेस की निती से थे नाराज चीन के प्रतिनिदी मंडल ने ओडिशा की भूनेश्वर में विधान सभा के स्पीकर से की मुलाकात दों देशों के बीच वियापार और सांस्कृतिक कारेक्रमों को लेकर हुई चर्चा अभिनेत्री उर्मिला मांतोडकर ने कॉंग्रेस से इस्तिफादी दिया है उर्मिला ने पाल्टी में गुटबाजी कारोप लगाते हुई एफ़ास ला लिया है आयोधिया भूमी विवाद मामले को लेकर आज सुप्रीम कोट में 21 दिन के सुनवाई होगी चीफ जस्टिस रंजन गुगोई के अधक्षता वाली समिन्धान पीठ में दो पहर दो बज़े सुनवाई होगी आज मुसलिम पक्ष के वकील राजी उधवन बहस करेंगे आमरपाली के अधूरे प्रजेक्ट मामले को लेकर आज सुप्रीम कोट में एहम सुनवाई होनी है पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोट ने रजिस्टरी को आदिश दिया कि वो NBCC को फंड दे ताकि अधर में लटके आमरपाली के फ्लेट्स का काम पूरा हो सके गुजरात सरकार ने मोटर विकल एक्ट में जुर्माने की राशी में किया बदलाव पहली बार बिना लाइसेंस, आरसे बुक, पीउसी और बिना बीमा पकड़े जाने पर लगेगा 500 रुपय का जुर्माना दूसरी बार में गुजरात में 1500 रुपय के बजाए 1000 रुपय का लगेगा जुर्माना नो पार्किंग जोन में गाड़ी पार्क करने पर, चलती गाड़ी में मुबाइल पर बात करने पर, डार्क फिल्म लगाने पर लगेगा पूरा फाइन हल्मेट नहीं पहनने और सीट बेल्ट नहीं लगाने पर गुजरात सरकार ने जुर्माने की राशी को किया कम, अब 1000 रुपय के बजाए 500 रुपय लगेगा जुर्माना ट्राफिक जुर्माना बढ़ाते ही पॉलूशन चेकिंग केंद्रों पर लगी गाड़ियों की लंबी कतारे रोजाना चेकिंग का आकड़ा 50 से बढ़कर 200 से 300 तक पहुँचा ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट जल्द खुलेगा नए पॉलूशन जाज केंद्र मॉब लिंचिंग और बलादकार पेड़ितों की मदद करेगी यूपी सरकार यूपी वंत्रे मंडल ने बलादकार और मॉब लिंचिंग के ऐसे मामले जिन में जाच लंबी थें उनके पेड़ितों को राहत देने का किया आईलान यूपी में खरीब 25,000 होमगार्ज की ड्यूटी पर लटक सकती है तलवार बजट की कमी के चलते पुलिस विवाग होमगार्ज की सिवा नहीं लेने की कर रहा है तैयारी यूपी के बरेली में लवज यहाद का ममला महिला का रोप मुस्लिम यूवक ने हिंदू बन कर प्रेम जाल में फसाया फिर जबरन निकाहे किया पेड़ेता की शिकायत पर आरोपी गिरफतार मुंबई में फिर बिल्डिंग हाद साल क्राफ फोर्ड एरिया में तीन मंजला इमारत गिरी लेकिन सभी लोगों को सुरक्षित निकाला हफ्ते भर पहले ही दिया गया था खाली करने का नोटिस 82 साल के बुजुर का भेश बना कर अमेरिका जाने की कोशिश दिल्ली एर्पोर्ट से एक लड़का गिरफतार असली उम्र सिर्फ 32 साल सिंगल यूज प्लास्टिक बैन को लेकर आज से प्लास्टिक कच्रे को उठाने की मोहिम शुरू देश भर के समी सरकारी में भाग और दफतर इस मोहिम को करेंगे शुरू पश्चिम बंगाल के से लिगुणी में लगाये गया फोटो एक्जिवीशन देश विदेश के कई फोटोग्रापर्स ने लिया हिस्सा एक्जिवीशन में 130 से ज्यादा वाट जीत चुकी फोटो को लगाये गया बिहार के फारबेस गंज में मुहर्रम के दौराण चंदरियान टू का ताजिया निकाला गया सांप्रदाएक सोहार्थ की मिसाल काइम करते वे हिंदुओं ने ताजिया निकाल रहे लोगों के लिए पानी का स्टॉल लगाया आंध्य प्रदेश के कलनोल में मुहर्रम जुलूस के दोरान गिरी छत हाथ से 15 लोग धायल MP के बढ़वानी के राज घाट में बसे लोगों को हटाने पहुंची टीम मुआवजे की मांग पर अड़े ग्रामडों ने टीम के सदसियों के साथ की धका मुखी नर्मदा का जलस्तर बढ़ने पर जारी किया गया था अलर्ट मध्य प्रदेश में बारिश की चलते बांध हो रहे हैं ओवर्फलो कई शहरों गाउं में घुसा बाढ़ का पानी मौसम विभाग ने जारी किया राज्य के कई हिस्सों में तेज बारिश का अलर्ट मध्य प्रदेश के भोपाल के मिस्रोध पुलिस थाने में घुसा बाढ़ का पानी पुलिस वालों को पानी के बीच में करना पड़ रहा है काम गुजरात के एहमदाबाद में लगातार हो रही भारी बारिश के वज़े से धंसी सडक सडक धंसने से लोग दहशत में जगनात मंदिर के पास सडक में सुरंग बन गई गुजरात के एहमदाबाद में कई घरों पर आकाशीय बिजली गिरी जिससे लोग दहशत में है बनास कांठा में भी बिजली गिरने का लाइव वीडियो आया सामने यहां पर खेतों में गिरी बिजली शिमला में बढ़ते बंदरों के आतंग से अब पूरु फौजी लोहा लेंगे शिमला नगर निगम में पूरु असानिकों को तैनात करने की योजना बना रहा है उत्तरप्रदेश के लखीमपूर में मौजूदा दुदवा निशनल पार्क में किया गया हाथियों का सालाना हेल्थ चिकप 25 हाथियों की पूरी हुई जांच इस दौरान हाथियों को उनका मन पसंद खाना भी खिलाए गया केरल के कोची में स्कूली बच्चों ने टीचर्स के साथ मनाया ओनम का तेवहार बच्चों ने पेश किये सांस्कृतिक का रिक्रम फसल की अच्छी उपच के लिए मनाया जाता है ओनम का पर्व प्रधानमंत्री नरिद मोदी ने ट्वीट कर दी ओनम के शुब औसर पर बधाई लिखा इस तेवहार से हमारे समाद में खुशी कल्यान और सम्रिद्धी की भावना और बढ़े उपराश्पती वेंके यनाईडू ने कहा ओनम सम्रिद्धी दयाक करुणा त्याग निस्ठा और संतुष्टी का तेवहार है मैं चाहता हूँ कि यश्य भावसर हमारे जीवन में शान्ती सद्भाव सम्रिद्धी और खुशी लाए ताटा पावर ने वोल्टाज के साथ किया करार अब वोल्टाज एसी खरीदने पर ताटा पावर दहांको को देगी पच्चास प्रतिशत तक की छूँ अभी मुंबई और दिली में योजना शुरू देश के बाकी शहरों में भी जल्द विस्तार होगा अमेरिकी राजपती डोनल्ड टरंप ने अपने रास्टी सुरक्षा सलाकार जॉन बोल्टन को पद से हटाया अगले हफते नए रास्टी सुरक्षा सलाकार के न्यूकती करेगा वाइट हाउस इराक में मुहर्रम के दौरान कर्बला में भगदर से मरने वालों की संख्या बढ़कर रिकत्तिस हो गई है कई घायलों की हालत अभी भी घंबीर इंग्लैंड के पूर कप्तान एलिस्टर कुक ने औस्ट्रेलियन क्रिकेटर डेविड वार्डनर पर हाथ पर टेप लगा कर गेंच से छेट छाड का गंभीर आरोप लगाया अंग्रेजी अकबार दगाजियन ने कुक के हवाले से लिखा पच्चास साल की उम्र में शर्टलेस हुए अजय देवगन उनकी फोटो हो रही है वाइरल देश भर में जारी है गड़े शोत्तों की धूम मुंबई के अंधिरी में राजा के पंदाल में पहुची बॉलिवुड अभी ने त्री कंगना रनाओ कंगना को देखने के लिए पंदाल में जुटी फैंस की भारी बीर कंगना ने पहनी थी सिल्क साड़ी जानिमानी एक्ट्रस रविना टंडन जल्दी नानी बनने वाली हैं रविना टंडन ने हाली में अपनी बेटी छाया के लिए बेवी शावर पार्टी होस्ट की थी छाया को रविना ने साल 1995 में एडॉप्ट किया था अर्जुन कपूर के साथ वेकेशन से लोटते ही मलाइका रोडा फिर से फिटनेस रूटीन में जुटी वर्काउट की तस्वीर इंस्टाग्राम पर शेयर की